नमस्कार दोस्तों, perfect health में आपका फिर एक बार स्वागत है। आइए आज जानते हैं कि कोविड Antibody Test kya hota hai। Covid antibody test corona virus के पास्ट इन्फेक्शन को डिटेक्ट करने के लिए किया जाता है। यह टेस्ट व्यक्ति के ब्लड सैंपल को लेकर किया जाता है और इसे सेरोलॉजी टेस्ट भी कहा जाता है। इस टेस्ट को इसलिए किया जाता है कि हो सकता है कई लोग पास्ट में कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड रहे हों पर एसिम्टोमेटिक रहे हों और उन्हें इसका पता ही ना चला हो। कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड होकर ठीक हो चुके व्यक्तियों में एंटीबॉडीज़ डेवलप होते हैं। यह एंटीबॉडीज़ दो तरह के होते हैं। पहले IgM antibodies. IgM antibodies infection की अर्ली स्टेज यानी चार से सात दिन में बनना शुरू होते हैं। ये एंटीबॉडी शॉर्ट लिव्ड होते हैं और बहुत ही कम समय तक रहते हैं। दूसरे IgG antibodies. IgG antibodies infection के चौदह दिनों बाद बनते हैं और कंपैरेटिवली लंबे समय तक रहते हैं। हालांकि ये एंटीबॉडीज़ कितने समय तक रहते हैं उस पर अभी रिसर्च चल रही है। Antibody Test की मेन सिग्निफिकेंस यह है कि Antibody Test पॉजिटिव व्यक्ति प्लाज्मा डोनेशन का काम कर सकते हैं। plasma therapy से कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड व्यक्तियों को जल्दी ठीक होने में मदद मिलती है। अगर आप plasma therapy के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप मेरा पिछला video देख सकते हैं, उसकी लिंक आपको आई बटन पे या फिर इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। ऐसी ही सभी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।